Arbi language kaise sikhe, बहुत सारे सेंटेंस और वोकैब यहाँ पर हम इंक्लूड करेंगे यूनिक पर्पस से, ठीक है। तो आज हम लेंगे सबसे पहले, बहुत आवाज़ आ रही है बंद करो, बहुत आवाज़ आ रही है बंद करो। इसको अरबिक लैंग्वेज में आपको बोलना हो तो कैसे बोलेंगे? आप बोल सकते हैं या जो बोल रहा है उसको समझ सकते हैं, वाइद सोत इजी शक्कर। अरबिक लैंग्वेज में बोलेंगे वाइद सोत इजी शक्कर। अब इसको चलो तोड़ लेते हैं जिसमें समझने में आपको आसानी हो जाए। वाइद का मतलब होता है वेरी से रिलेटेड, बहुत, ठीक है। वॉइस साउंड से रिलेटेड अगर आपको अरबिक में जाना है तो उसको अरबिक भाषा में बोलते हैं सोत, और इजी यानी कि कमिंग, आ रही है, बहुत आवाज आ रही है, बंद करो। ये तो हो गया हिंदी सेंटेंस, लेकिन इसमें क्या है कि आपका वाइद सोत इजी ये करेक्ट है, बहुत आवाज आ रही है, ठीक है। लेकिन बंद करो, बंद को arabi bhasha में बोलते हैं शक्कर, ठीक है, चीनी वाला नहीं, शक्कर यानी क्लोज करना। लेकिन करने के लिए अलग अरबिक भाषा में अरबी अलग यूज की जाती है, लेकिन यहाँ पर हम ऐसे ही बोलेंगे वाइस सोत इजी शक्कर। कोई ज़रूरी नहीं ना कि आप सभी लगाओ या पूरा कंप्लीट सेंटेंस करो, शॉर्टकट तरीके में arabi bhasha में आप बोल सकते हो वाइस सोत इजी शक्कर। अब क्या बंद करना है, कहाँ से आवाज़ आ रही है, वो आपको डिसाइड करना है, ठीक है। वो सिचुएशंस के बेस पे अपने हिसाब से समझिए। वाइस सोत इजी शक्कर, ठीक है। अब आप बंद कर लो। चलो भाई नेक्स्ट हम लेते हैं, बंद क्यों नहीं किया। बंद क्यों नहीं किया, इसको अरबिक लैंग्वेज में अगर आपको बोलना हो तो आप बोलेंगे, या जो बोल रहा है उसको समझेंगे, लैश माई शक्कर, लैश माई शक्कर, क्यों नहीं बंद किया, लैश माई शक्कर, यानी कि लैश क्यों को बोलते हैं और माई यानी कि पानी नहीं, नो, जहां पर नहीं इस्तेमाल हो रहा हो। और शक्कर अभी मैंने आपको बताया, शक्कर को अरबिक लैंग्वेज में यानी कि हिंदी में जो होता है उसको शक्कर कैसे कब कहाँ बोला जाता है, उसकी वर्ड्स मीनिंग मैंने पहले बता दी, ठीक है। लैश माई शक्कर, क्यों नहीं बंद किया, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट लेंगे, आवाज कहाँ से आ रही है, आवाज कहाँ से आ रही है। अरबिक लैंग्वेज में अगर आपको बोलना पड़े सोत वैनी जी, सोत वैनी जी, आप इसको ऐसे ही बोल सकते हैं वैनी जी सोत। वैसे वैन जी सोत ज्यादा करेक्ट है, ठीक है। वैन मीन्स कहाँ, क्योंकि इंट्रोगेटिव सेंटेंस हो गया तो वैन उठ करके कहाँ उठ करके सामने आ जाएगा, ठीक है। जिस तरीके से आप हिंदी और इंग्लिश वाले ट्रांसलेशन में सिचुएशंस देखते हैं, तो यहाँ पर वैन सोती जी, वैन सोती जी, आप ऐसे ही बोल सकते हैं सोत वैन जी, यानी आवाज कहाँ से आ रही है, कहाँ से आवाज आ रही है, वैन जी सोत, कहाँ से आ रही है आवाज भाई, तो वैन जी सोत, सोत वैन जी, दोनों तरीके से आप बोल सकते हैं, ठीक है। सोत वैन जी, वैन जी सोत, ठीक है। नेक्स्ट हम लेंगे, नहीं मालूम, नहीं मालूम को अरबी भाषा में बहुत जगह पे अलग अलग सिचुएशन में अलग अलग तरीके से बोलते हैं, लेकिन आज हम जो है यहाँ पर एक तरीका आपको बताएंगे और करीबन 4, 5, 6 तरीके मैंने पहले ही पार्ट्स में, यानी कि अगर आप पार्ट 1 से स्टार्ट करेंगे तो मोर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। आप नहीं को अलग अलग सिचुएशंस के बेस पे अलग अलग तरीके से बोल सकते हैं। तो नहीं मालूम, भाई कहाँ से आवाज़ आ रही है मुझे नहीं मालूम, तो मैं तो यही बोलूँगा ना, नहीं मालूम। मादरी, जिससे मुखातिब हैं उसका नाम, उसका रिलेशंस आप जो है ना ऐड कर सकते हैं, ठीक है, किससे आप मुखातिब होकर के बात कर रहे हो, मादरी, ठीक है। मादरी के बाद वो चीज़ इंक्लूड करना है, एज you like, आपके ऊपर डिपेंड करता है किससे आप मुखातिब हो, ठीक है। मादरी, नहीं मालूम।
आवाज़, आवाज़ को arabi bhasha में क्या बोलते हैं? किसी भी चीज़ के साउंड की आवाज़ आ रही है या कोई भी गाड़ी के पार्ट्स की आवाज़ आ रही है, कहीं से भी कोई आवाज़ आ रही है, सिर्फ एक वर्ड्स इस्तेमाल कर सकते हैं arabi bhasha में अगर आप बोलना चाहते हैं, ठीक है। उसको बोलते हैं सोत, यानी किसी भी तरह का साउंड आ रहा है उसको बोलते हैं अरबिक लैंग्वेज में सोत। तो अरबी में कैसे बोलेंगे आप? सोत। सोत मीन्स आवाज़ आना, आवाज़ को सोत बोलते हैं, ठीक है। गाड़ी के इंजन से आए या किसी कूलर पंखे में, एसी में आए, कहीं से भी अगर आपको लग रहा है कि ये चीज़ डैमेज हो रहा है, ख़राब हो रहा है। अब ख़राब को arabi bhasha में क्या बोलते हैं ये मैं बतला चुका हूँ, आप पिछले पार्ट में जाकर के देख सकते हो, ठीक है। वैसे पार्ट 1 से स्टार्ट करोगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा आप लोगों के लिए। arabi bhasha अगर आप सही में बोलना चाहते हैं तो अरबी कैसे बोले? अरबी में आप जो है आवाज़ को सोत बोलेंगे, किसी भी कंडीशन में आए सोत बोलेंगे, याद कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट हम लेंगे रोग। किसी भी तरह का रोग है तो उसको अरबी भाषा में मर्ज़ बोलते हैं, ठीक है। उर्दू में भी मर्ज़ बोलते हैं और उर्दू में भी पेशेंट को मरीज़ बोलते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मरीज़ से रिलेटेड मैं अपडेट दे चुका हूँ। रोग, बीमारी, डिजीज़ को arabi bhasha में मर्ज़ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मर्ज़। चलिए हम नेक्स्ट लेंगे पसीना। पसीना, पसीने को arabi bhasha में क्या बोलते हैं? गर्मी का दिन आने वाला है, लोगों के पसीने निकलेंगे, पसीने छूटेंगे, मेहनत करेंगे, पसीना निकलेगा, पसीना टपकेगा। इससे रिलेटेड मैं आपको बता दूं कि पसीने को arabi bhasha में क्या बोलते हैं। तो पसीने को arabi bhasha में बोलते हैं अर्क। अब आप किसी भी चीज़ का अर्क निकालते हैं, यानी उसका जूस निकालते हैं, उसको अर्क बोलते हैं हिंदी वगैरह में, ठीक है। लेकिन यहाँ पर हमारी बॉडी से जो पानी निकलता है, पसीना निकलता है, उसको अरबिक भाषा में अर्क बोलते हैं, ठीक है। तो मेरे जिस्म से अर्क निकलेगा तो यानी कि मेरे जिस्म से पसीना निकल रहा है, ठीक है, तो अर्क बोलते हैं पसीने को। अब हम नेक्स्ट ले लेते हैं इसी से रिलेटेड, जैसे जिस्म, मेरा बदन, शरीर, जिस्म को अरबी भाषा में बोलते हैं जिस्म, और उर्दू में भी लोग उसको जिस्म बोलते हैं, ठीक है। तो बॉडी को आप अरबी भाषा में, उर्दू भाषा में जिस्म बोल सकते हैं, हिंदी में भी लोग जिस्म को जिस्म ही बोलते हैं, ठीक है।
तो मेरे जिस्म से अर्क निकल रहा है, यानी कि अर्क अरबी शब्द है, जिस्म भी अरबी शब्द, हिंदी शब्द सब है। अब आपको ट्रांसलेशन करने की ज़रूरत है, तो ट्रांसलेशन कैसे होगा इसके लिए सब्सक्राइब now, और आपको धीरे धीरे वीडियोस में अपडेट ट्रांसलेशन के हिसाब से मिलती रहेगी। आज हम बहुत सारी यूनिक वोकैब के बारे में जानकारी लेंगे, ठीक है। तो अर्क बोलते हैं आपके पसीने को, ठीक है, लेकिन पसीना बॉडी से निकल रहा अर्क और भी बहुत तरह से इस्तेमाल करते हैं। सब्सक्राइब now, आगे चल करके मैं आपको सब कुछ डिटेल में बताता रहूंगा, ठीक है। नेक्स्ट लेता हूं। अब देखो भाई, बात कर लेते हैं खून पसीना, ठीक है। तो खून तो हो गया, सॉरी पसीना तो हो गया, खून को यानी कि ब्लड को अरबी भाषा में दम बोलते हैं, ठीक है। दम निकल रहा हो लेकिन वो दम नहीं, सांस वाला दम नहीं, दम मीन्स ब्लड, यानी कि जो भी कटा पिटा जहां पर खून निकलेगा, खून निकलने को दम बोलते हैं, खून को ही दम बोलते हैं, ठीक है। तो arabi bhasha में ये हो गया पसीना, खून हो गया। अब हम बात कर लेते हैं थूक की। थूक यानी कि बहुत सारे लोग थूकते हैं तो आदमी मना करता है, आदमी समझ नहीं पाता कि ये मना किस लिए कर रहा है। तो थूक को अरबी भाषा में बोलते हैं इतफिल, ठीक है। क्या बोलेंगे? इतफिल। इतफिल मीन्स होता है थूक, ठीक है। तो आपका खून, पसीना, थूक ये हो गया। और एक चीज़ मैं आपको बताना भूल रहा हूँ, कोई चीज़, खून पसीना, ठीक है। तो चलो ठीक है, नेक्स्ट मैं बताऊंगा जैसा भी याद आएगा। चलिए मैं नेक्स्ट ले लेता हूं। प्यास, प्यास थर्स्टी को अरबी भाषा में क्या बोलेंगे? अतशान बोलते हैं, यानी कि मैं प्यासा हूं, ये ट्रांसलेशन के हिसाब से हो जाएगा। मैं को क्या बोला जाता है, प्यास को क्या बोला जाता है, और मैं प्यासा हूं की जगह पे क्या यूज़ किया था, ये सब ट्रांसलेशन के हिसाब से आपको मैं धीरे धीरे सिखलाऊंगा। अतशान बोलते हैं प्यास को, थर्स्टी को, ठीक है। नेक्स्ट लेंगे। अब हमने शुरू में एक बात बोली थी आपको कि पेशेंट को अरबी भाषा में क्या बोलते हैं, तो जैसे कि डिजीज़ मैंने बताया था, लेकिन यहाँ पर पेशेंट को भी मैं बता दूं आपको, रिपीट कर दूं कि मरीद बोलते हैं मरीज़ को, यानी कि मरीज़ हम उर्दू में और हिंदी में बोलते हैं, यहाँ पर अरबी भाषा में मरीद बोलते हैं। अब दरअसल मरीज़ ही होता है, लेकिन इन लोग मरीद बोलते हैं। दरअसल वो स्वाद और दुआद वाला सिस्टम आ जाता है, इसलिए बहुत सारी चीज़ें इसी हिसाब से चेंजिंग हो जाती है। अगर आप उठा के देखेंगे उर्दू और हिंदी और अरबिक में सेम बोला जाता है मरीज़, ठीक है, लेकिन यहाँ पे ज़ा नहीं बोला जाता। ज़ा हमारे पाकिस्तान, बांग्लादेश और इंडिया में बोला जाता है, वहाँ पे ज़ा निकालते हैं। यहाँ पे Arbi language में दा निकालते हैं। तो यहाँ पर मरीज़ के बजाय यहाँ पे हो गया मरीद, ठीक है। और यहाँ के अलावा इंडिया में भी बहुत से लोग वो स्वाद दुआद वाला सिस्टम होता है, तो उसमें भी डिफरेंस है कुछ सिस्टम को लेकर के, और वहाँ पर भी मरीद ही लोग यानी मरीद तो नहीं बोलते, वहाँ मरीज़ बोलते हैं, लेकिन अगर एक्चुअली में अरबिक में जाएंगे तो यहाँ पर मरीद बोलते हैं। लेकिन मरीज़ ही बोलो या मरीद बोलो दोनों चलेगा।
लेकिन यहाँ मरीद चलता है, Saudi, Dubai, Qatar, Oman, Bahrain कहीं पर भी बोले आप मरीद बोलेंगे, ठीक है। लेकिन वो हमारे उर्दू और हिंदी वाला सिस्टम ही सेम टू सेम कैटेगरी में काम करता है। ऐसे बहुत सारे यूनिक वर्ड्स हैं, करीबन 250-300 वर्ड्स की मैंने लिस्ट बनाई है और उसकी अपडेट भी दी है उस वीडियो की कि आपको 200-250, 300 ऐसे वर्ड्स हैं जो उर्दू और हिंदी में सेम टू सेम और अरबिक में भी सेम टू सेम अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जानना आपको ज़रूरी है, इसलिए पार्ट 1 से स्टार्ट करेंगे और धीरे धीरे आपको मोर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और सब्सक्राइब करके रखिए नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें जल्दी जल्दी आपको अपडेट मिलती रहे। चलिए नेक्स्ट हम लेते हैं। अब हम बात पेशेंट की कर रहे थे, अब हम बात कर लेते हैं बुखार की, ठीक है। वैसे बुखार हो गया तो बुखार को अरबी भाषा में बोलते हैं हरारा। क्या बोलेंगे? हरारा। हरारा मीन्स होता है बुखार, ठीक है। वैसे मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि जैसे कि अगर आप हॉस्पिटल जाते हो तो कैसे डॉक्टर से बात करोगे अरबिक भाषा में। अगर आपको अपने बारे में बताना हो कि मुझे दर्द है, मुझे बुखार है, मुझे चोट लग गई, मेरा खून निकल आया, किससे कैसे क्या हिसाब हुआ, ये सबसे रिलेटेड ट्रांसलेशन से और ट्रांसलेशन के बेस पे आप कैसे बातचीत करोगे, ये सब की अपडेट ऑलरेडी अपलोड कर दिया हूँ मैंने भाई, आपको बस देखना है बस। और इसके अलावा अगर आपको किसी भी तरह की यानी कि बॉडी से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो वीडियो आपके लिए काफ़ी है। अब मुझे बुखार आ गया, मैं कल से परेशान हूँ, कल मुझे बुखार था, आज नहीं है, आज सुबह से बुखार आया है, आज सुबह से दर्द हो रहा है, कल मेरे सर में दर्द नहीं था।
और भी बहुत तरीके से बोल सकते हैं, बस आप कमेंट करिए और सब्सक्राइब करके रखिए और पार्ट 1 से स्टार्ट करिए। रोज़ाना एक वीडियो देखिए, ज़्यादा मत देखिए और एक वीडियो को कई बार रिपीट करके देखिए और हो सके तो जो वीडियो में बताया गया सेंटेंस है उसको याद करने की कोशिश करिए और डेली यूजेस में उसको इस्तेमाल करिए, तभी आपकी अरबिक लैंग्वेज बहुत जल्दी इंप्रूव होकर के सामने आएगी और आपको लगेगा कि अब मैं अच्छी खासी अरबी अपने हिसाब से काम चलाओ बोल लेता हूँ। तो बस क्या है कि भाई मेरे खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा, क्योंकि मेरे ज़रिए से अगर आप सीख रहे हो तो मुझे भी तो खुशी होती है। बस आप लोग बताते नहीं हो कि मेरे ज़रिए से सीखे हो कि नहीं सीखे हो, ना कमेंट में और ना कोई मिलता है तब भी नहीं बोलता, लोग पहचानते तक नहीं भाई, पहचानते तो हैं बोलते नहीं, बोलेंगे तो भाई अपना अपना सिचुएशन से। चलो ठीक है, बोलो चाहे ना बोलो, <laughs> क्या किया जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.